चलिए ध्यान देंगे। तो अभी आपके सामने दो चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। एक आपको मिल रहा है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और दूसरा आपको मिल रहा है आपका इंटरेस्ट ऑन Drawing. देखो दोनों को एक साथ आप बहुत आसानी से समझ सकते हो, बस इस डायग्राम पर थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है। जैसे जैसे आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको चीज़ों को समझना है, ताकि ये आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन Drawing का जो एडजस्टमेंट है ये आप क्या कर सको, समझ सको, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखो मैंने क्या बना दिया है, आपका Business बना दिया है। तो Business में जो आपका इंटरेस्ट ऑन Drawing है या जो आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, ये रिलेट होता है किससे, आपके ओनर से रिलेट होता है। अब ओनर से जब ये रिलेट होता है तो ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर देखो कैश इन्वेस्ट, यानी जब भी, भी पैसे को क्या किया जाएगा, लगाया जाएगा ओनर के द्वारा, तो उसे आप लोग बड़े प्यार से क्या कहते हो, कैपिटल कहते हो। तो कैपिटल पे जो पे किया जाता है वो आपका क्या कहलाता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहलाता है। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कौन करेगा भाई, सीधी सी बात है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे करेगा कौन, आपका Business पे करेगा, क्योंकि आपको पता है कि Business और बिजनेसमैन दोनों सेपरेट होते हैं, दोनों अलग होते हैं। तो अब Business ओनर को उसकी कैपिटल के बदले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कर रहा है, तो सीधी सी बात है ये Business के लिए क्या है, एक्सपेंस ही तो है। और ये एक्सपेंस क्या कहलाएगा आपका, इनडायरेक्ट एक्सपेंस कहलाएगा। तो अगर ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस कहलाएगा तो सीधी सी बात है ये आपका कहाँ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस Account के डेबिट साइड में इसकी पोस्टिंग की जाएगी। तो ये हो गया आपका एडजस्टमेंट नंबर वन। यानी एडजस्टमेंट नंबर वन में आपने ये देखा कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल फर्म के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए लॉस होता है, इसी वजह से हम इसे प्रॉफिट एंड लॉस Account के डेबिट साइड में भेज देते हैं। अब हम बात करते हैं आपके इंटरेस्ट ऑन Drawing की। तो इंटरेस्ट ऑन Drawing कब क्रिएट होता है या किस सिचुएशन में होता है, इसके लिए ये दूसरा ग्राफ देखिए आप। ओनर जब भी, भी कैश को विड्रॉ कर रहा है, तो कैश को अगर वो विड्रॉ कर रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे, आपका Drawing कहेंगे। तो इस Drawing को, अब इस Drawing पे जो चार्ज किया जाता है वो क्या कहलाता है, आपका इंटरेस्ट ऑन Drawing कहलाता है। तो अब सवाल ये उठता है कि इंटरेस्ट ऑन Drawing पे कौन करेगा। ध्यान से समझो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कौन कर रहा था, Business पे कर रहा था। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कौन पे कर रहा था, Business पे कर रहा था। लेकिन इंटरेस्ट ऑन Drawing कौन पे करेगा, ओनर पे करेगा। कौन पे करेगा, ओनर पे करेगा, या ओनर पे करेगा या फिर वो अपने कैपिटल में से एडजस्ट करेगा।
कैपिटल में से क्या करेगा, एडजस्ट करेगा। क्लियर हो गया। तो देखा जाए तो ये फर्म के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक तरीके से क्या है, इनकम ही तो है। एक तरीके से क्या है आपका, इनकम ही तो है। भाई पैसा ऑर्गेनाइजेशन को मिल रहा है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के केस में ऑर्गेनाइजेशन पैसा दे रही थी और इंटरेस्ट ऑन Drawing के केस में ऑर्गेनाइजेशन को पैसा क्या किया जा रहा है, मिल रहा है, या उसकी कैपिटल को रिड्यूस किया जा रहा है। क्लियर हो रहा है? तो सीधी सी बात है, ये आपका फर्म के लिए प्रॉफिट है, तो ये किधर जाएगा आपका, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया इतना? तो ये हो गया हमारा एडजस्टमेंट नंबर वन। अभी ध्यान से समझो, ध्यान से समझो क्या कि ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है या जो इंटरेस्ट ऑन Drawing है वो किससे रिलेटेड है आपके, कैपिटल से ही तो रिलेटेड है। तो इसका मतलब ये बैलेंस शीट के किस साइड में जाएगा, चाहे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की बात करो चाहे इंटरेस्ट ऑन Drawing की बात करो, तो ये किधर जाएगा, कैपिटल साइड ही तो जाएगा बैलेंस शीट के। तो इसीलिए मैंने क्या किया कि दोनों को अलग-अलग ना दिखाकर दोनों को एक साथ दिखा दिया। यानी हमने अपनी बैलेंस शीट में कैपिटल लिखा, अगर कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा, कौन सा, ये वाला जो अभी अभी आप निकाल के लाए हो, कौन सा वाला, ये वाला जो अभी अभी आप क्या किए हो, निकाल के लाए हो, तो इसको आप क्या करोगे, कैपिटल में जोड़ दोगे। और अगर कोई Drawing होगा तो उस Drawing को क्या करोगे, सबसे पहले माइनस करोगे। और अगर कोई इंटरेस्ट ऑन Drawing होगा तो वो इंटरेस्ट ऑन Drawing भी क्या कर दिया जाएगा, माइनस कर दिया जाएगा। और आखिरी में ये जो भी बैलेंस आएगा उसे आप अपना, अ, आउटर कॉलम में क्या करोगे, लिखोगे। तो interest on capital, interest on Drawing का सारा डाउट क्लियर हो गया, ठीक है, नोट करो जल्दी से।